आप सुधरने को तैयार हो जाएँ, आप में तुरंत उम्मीद जग जाएगी कि दुनिया भी सुधरेगी। कोई आपको मिले और कहे इस दुनिया में कुछ नहीं हो सकता, तो साफ समझ लेना कि वो ये कह रहा है कि मेरा कुछ नहीं हो सकता। कोई मिले और कहे कि मेरी बीवी सुधरने से रही, तो साफ समझ लेना कि वो कह रहा है मैं सुधरने से रहा। जो सुधरने लगेगा उसको तत्काल दिख जाएगा कि सब सुधर सकते हैं, सबको सुधरना चाहिए, सब सुधरने को आतुर हैं। निर्मलता का, निर्दोषता का स्वाद ऐसा होता है कि फिर वो स्वाद तुम सब में बांटना चाहते हो। तुमसे ये बर्दाश्त ही नहीं होगा कि तुम तो निर्मल हो गए और बाकी सब मलिन रहे। तो तत्काल तुम में उम्मीद जग जाएगी, उम्मीद से आगे श्रद्धा।
प्रणाम सर। सर निष्काम कर्म जितना आपसे थोड़ा बहुत समझा है, अगर मैं थोड़ा सा बोलता हूँ कि वो उसके लिए बिना किसी अलंकार के सिर्फ एक शब्द उपयुक्त बैठता है कि वो ज़रूरी है। वो आकर्षक हो भी सकता है, नहीं भी, रुचिकर हो भी सकता है, नहीं भी, और सांसारिक तल पर लाभप्रद हो भी सकता है और नहीं भी, लेकिन ये तय है कि वो बहुत ज़रूरी, उसको करना बहुत ज़रूरी है। और जो लोग सही काम को, ज़रूरी काम को पूरा डूब कर करते हैं, वो उसमें इतना डूब जाते हैं कि उन्हें उन्हें ये ख्याल ही नहीं आता सोचने का कि ये उससे मुझे क्या मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा। और आप ही ने, आप ही से कहीं ये भी सीखा कि उसका एक गुण ये भी है कि वो आवश्यक होता है और लगभग असंभव भी होता है। तो फिर फिर जब आपसे, फिर जब पूछते हैं कि फिर क्या करें, तो आपसे ये समझने को मिला कि देख लो दुनिया में चारों तरफ, समाज में, देश में, इस धरती को, पर्यावरण को कितने सारे कामों की ज़रूरत है। आप उठाओ कोई काम और करना शुरू हो जाओ। फिर जब इसमें आगे प्रश्न कहीं से किया गया तो आपसे ये समझने को मिला कि फिर फिर कहाँ से शुरू करें। तो ये समझ में आया कि जिस क्षेत्र में आपकी योग्यता है और संयोग से जिसमें थोड़ी सी आपकी स्किल या प्रतिभा आ गई है, वहाँ से शुरू करें। ये सब जानने के बाद सर, जब मैं सोचता हूँ कि कुछ ऐसा है जो मैं कर सकता हूँ, जो ज़रूरी है, जो जो ज़रूरी है, ये मैं समझने की कोशिश में जाता हूँ कि हाँ, ये मुझे लग रहा है कि ज़रूरी है, और थोड़ी सी उस क्षेत्र में मैंने योग्यता भी ले ली है और संयोग से थोड़ी सी प्रतिभा उसमें मुझमें कहीं से आ गई, तो फिर भी मैं उसे शुरू क्यों नहीं कर रहा हूँ? मतलब थोड़ा और विस्तार से मैं बोलना चाहूँगा कि उसको, उसके ना होने से मुझे परेशानी क्यों नहीं हो रही है, अगर वो इतना ही ज़रूरी है तो। थोड़े से उदाहरणों से जैसे बात करें कि इतिहास में जैसे भगत सिंह के टाइम पर सभी को लगता था देश की आज़ादी ज़रूरी है, लेकिन भगत सिंह और गांधी जी जैसे कुछ लोग थे, उनके अंदर वो जो ज़रूरीपन की तीव्रता थी, जो इंटेंसिटी थी, वो बहुत ज़्यादा थी। या या जैसे सभी मानते हैं कि दीन दुख, दुखियारों की, असहायों की, मरीजों की सेवा करना पुण्य का सही काम है, लेकिन मदर टेरेसा जो थी, उनमें उस काम को लेकर एक बहुत बड़ी बेचैनी थी कि ये बहुत ज़रूरी काम है जो किया जाना चाहिए। वर्तमान में अगर जैसे आप बोलते हैं कि इंसान की चेतना के स्तर को ऊपर उठाना ज़रूरी है, हम सभी मानते हैं, लेकिन शायद आप में इस ज़रूरियत को लेकर एक बहुत अंदर से तेज आवेग या ऊर्जा है कि ये बहुत ज़रूरी है, इसे किया जाना चाहिए। तो ये जो छटपटाहट और बेचैनी है किसी ज़रूरी काम को करने की, ये जो उदाहरण मैंने बताए जैसे कि भगत सिंह, गांधी जी, आप या या संस्था के स्वयंसेवियों को भी लें, तो इनकी मतलब इन सभी की रगों में उस उस ज़रूरीपन को लेकर एक बहुत ही तेज आवेग और प्रगाढ़ ऊर्जा है कि ये ज़रूरी है। मतलब ये ये कैसे है, मतलब मतलब वो कौन सा ड्राइविंग फोर्स है इन सभी के अंदर जो इनको उस ज़रूरत के आगे निर्विकल्प बना देता है। मतलब मुझे, मेरे अंदर जब मुझे लगता है, मैंने सोचा है कि ये काम भी शायद अपने स्तर पर समाज के लिए या, तो मुझमें वो ज़रूरीपन की जो तीव्रता है वो क्यों नहीं आ रही है। मतलब मैं मैं उसके ना होने से परेशान क्यों नहीं हो रहा हूँ? अगर इतना ही मुझे वो ज़रूरी लग रहा है तो मतलब मेरे अंदर शायद कहाँ पर कमी रह रही है, क्या मैं बेईमान हूँ या मुझे पूरी तरीके से बात समझ नहीं आई, या फिर ये शिक्षित और जागरूक होने के बीच का भेद है। मुझे इस बारे में थोड़ा सा मतलब समस्या का मूल कारण थोड़ा सा समझाएं सर, और फिर इसके निवारण के लिए क्या किया जाए कि वो जो ज़रूरीपन है, मतलब इंटेंसिफाइड अर्जेंसी है, वो मुझे भी ऐसी लगे कि मैं कुछ उसके अंदर कर पाऊँ। धन्यवाद सर।
देखिए, जैसे आपने इतना बड़ा प्रश्न कर दिया ना, वैसे ही आप समस्या को भी इतना बड़ा देख रहे हैं, जबकि बात वास्तव में उतनी बड़ी नहीं है। इसको गौर से समझेंगे क्योंकि ये सवाल बहुत लोगों का होगा। दो लोग एक बस पकड़ने के लिए दौड़ते हैं, ठीक है, और दोनों बस एक के पीछे एक है, बस चल चुकी है। चलती बस में एक के हाथ में वो जो रॉड होती है पीछे लगी होती है चढ़ने के लिए, वो आ जाती है, वो चढ़ जाता है, दूसरा नहीं चढ़ पाता। जब ये दौड़ रहे थे तो इनकी गति लगभग एक समान थी, आगे वाले की ज़रा सी ज़्यादा थी, इतना सही भेद था। आगे वाले की गति नौ होगी तो पीछे वाले, आगे वाले की दस होगी तो पीछे वाले की नौ। आधे घंटे बाद दोनों की गतियों में क्या अनुपात रहेगा? आगे वाले की गति दस से बढ़कर सौ हो चुकी है, क्योंकि वो बैठ गया है बस में, और पीछे वाले की और घट गई है। अब तो वो दौड़ भी नहीं रहा होगा, बस तो चली गई, अब तो वो पैदल पैदल चल रहा होगा, तो उसकी नौ भी नहीं रही, नौ से भी घट के उसकी दो हो गई है, एक की सौ एक की दो। जबकि उनमें वास्तविक अनुपात कितना था? बस दस और नौ का थोड़ा सा ही अंतर था। तो वो एक जरा सा अंतर होता है जिसको हम पाट नहीं रहे होते, एक जरा सा फासला होता है जिसको हम पाट नहीं रहे होते, और वो जरा सा फासला बहुत बड़े परिणाम ला देता है। जो बस पर चढ़ गया वो पता नहीं कहाँ पहुँच जाएगा, जो पीछे रह गया वो पीछे ही रह गया। दोनों में बहुत बड़ा अंतर आ गया, परिणामों में बहुत बड़ा भेद आ गया। तो हमें ऐसा लगता है जो आगे था ज़रूर उसने कोई बहुत बड़ा काम करा है, ज़रूर उसने कोई बहुत बहुत बड़ा काम करा है, और जो पीछे रह गया ज़रूर वो महापापी है। थोड़ा सा ही अंतर, एक ज़रा सी चीज़ थी वो करनी रह गई, ज़रा सी गति बढ़ानी थी वो नहीं बढ़ाई, या कोई छोटा सा कदम, कोई बेबी स्टेप उठाना था वो नहीं उठाया, और उसका परिणाम इतना बड़ा हो गया। बात उतनी बड़ी नहीं है जितनी हम सोच रहे हैं। शुरुआत करने के बाद बहुत सारी चीज़ें अपने आप होती हैं, उसको स्नोबॉलिंग बोलते हैं। हम्म, एक ऐसी सी है क्लिफ, उसके मुहाने पर दो पत्थर रखे हैं, दोनों एक ही जगह रखे हैं, एक जरा सा आगे तो लुढ़क पड़ता है। जब वो लुढ़क पड़ता है तो जो वहाँ बर्फ है, हिम, वो उसके चारों ओर लिपटने लगती है, वो एक गेंद सरीखा बन जाता है। और ढलान है नीचे, ऊपर तो समतल था जिस पर दोनों पड़े हुए थे, और समतल से जरा सा नीचे गिरते ही लंबी ढलान है, और वो उस ढलान पर जितना आगे बढ़ता है उतना वो बड़ा होता जाता है, स्नोबॉलिंग होती जाती है और बड़ा होता जाता है। अब वो जो ऊपर बैठा है वो इतना ही सा रह गया, जरा सी गिट्टी, और जो नीचे वाला है वो हिम का इतना बड़ा गोला बन गया। क्या दोनों में वाकई इतना अंतर था?
नहीं, एक ज़रा सा आगे बढ़ गया और इतना बड़ा हो गया, एक ज़रा सा पीछे रह गया। और जो आगे बढ़ के इतना बड़ा हो गया, उसने भी कभी सोचा नहीं था कि इतना बड़ा हो जाएगा। लेकिन अब दूर से देखो तो लगता है तो इतना बड़ा हो गया, बड़ा महान है ना। आप तो एक कदम आगे बढ़ाओ और फिर वो कदम आपको आगे बढ़ा जाता है। पहला कदम आप बढ़ाते हो और फिर कदम आपको बढ़ाता है। मैंने भी सोचा नहीं था मैं यहाँ आ जाऊंगा। मैंने बस एक दिशा में जो मुझे सही लगी थी एक कदम बढ़ाया था, फिर उस कदम ने मेरे लिए अगला कदम चुन दिया, फिर अगला, फिर अगला, फिर अगला, फिर आगे बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए। संस्था में भी जो लोग आए हैं, ईमानदारी से आपको बताऊं तो कोई सोच के नहीं आया था कि वो काम करेगा और वैसा हो जाएगा जैसी अभी की स्थिति है। पुराने आध्यात्मिक लोग जो अपनी पृष्ठभूमि से ही या बचपन से ही घोर आध्यात्मिक थे, ऐसा तो संस्था में कोई भी नहीं है। कोई किसी कारण से आ गया था, कोई किसी कारण से आ गया था, सबके अपने अपने कारण थे। किसी को प्रशांत सर पसंद थे इसलिए आ गया, किसी को एचआईडीपी पसंद था इसलिए आ गया, कोई यूं ही भी आ गया, कुछ और करने को नहीं था तो यहीं चलो, पर आ गए। और आने के बाद, आने का कदम उठाने के बाद अब उन्होंने जो कदम लिया वो उनको उठा रहा है, तो वो बढ़ते जा रहे हैं। जैसे कि आप एक कदम बढ़ा के किसी लिफ्ट में सवार हो जाओ, आपने कितने कदम बढ़ाए थे कुल? एक कदम। एक कदम बढ़ाए, लिफ्ट में बढ़ गया, वो लिफ्ट आपको ऊपर लिए जा रही है। और कुछ समय बाद लगेगा कि ये कितना ऊंचा हो गया, बाकी सब कितने नीचे रह गए। आपको अगर लग रहा है आप बहुत नीचे रह गए हैं तो दोष उस एक कदम का है जो आप नहीं उठा रहे। और वो एक कदम आप क्यों नहीं उठा रहे? क्योंकि आपको लग रहा है एक कदम से होगा क्या, हम में और उसमें तो ज़मीन आसमान का अंतर आ चुका है, एक कदम से क्या होगा? साहब, वो ज़मीन आसमान का अंतर एक कदम न उठाने की वजह से ही आया है। मैं भी बहुत हद तक संयोगवश आज आपके सामने और यहाँ थोड़ा ऊंचे मंच पर बैठा हुआ हूँ। मैंने अधिक से अधिक यही निर्णय करा था कि एक धारा थी और उसके खतरों को झेलने का एक निर्णय लिया था, और फिर बहते बहते चलते चलते वो धारा मुझे यहाँ तक ले आई। सोचा थोड़ी था आज से पंद्रह बीस साल पहले कि मामला यहाँ तक पहुँच जाएगा।
तो, तो हो जाता है। मूर्खता होगी मेरी अगर मैं बोलूँगा कि ये सब तो मैं पहले से ही तय करके बैठा था, खुफिया चाल थी, कुछ नहीं। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? सही काम आप शुरू कर दें, उसके बाद वो काम आपको आगे बढ़ाता है। और बाहर बैठ के सोचते रहेंगे कि अरे मैं तो छोटा सा रह गया और मुझमें और दूसरों में उतना ही लंबा फासला है जितना लंबा ये सवाल था, तो फिर तो कुछ नहीं होने का, क्योंकि फासला उतना लंबा है ही नहीं। हाँ, फासले बड़े हो जाते हैं स्नोबॉलिंग से। जो आगे बढ़ता है वो फिर बढ़ता ही जाता है। कुछ खुद आगे बढ़ता है, कुछ फिर उसको परिस्थितियाँ आगे बढ़ाती हैं। ठंडी धारा में कूद पड़े हो, अब एक बार को तो बहुत ठंड लगेगी, पर धारा बह रही है ना, अब वो आपको अपने साथ आगे ले जाएगी। और कूद जाओ एक बार धारा में, शुरू में तो लगेगी बड़ी ठंड, थोड़ी देर में ठंड भी नहीं लगती है। बात आ रही है समझ में? कदम कदम करके बड़े लंबे फासले हो जाते हैं। वो जो फासला बन गया है उसको देखेंगे तो अब बड़ा भारी, बड़ा भयानक और बहुत हतोत्साहित करने वाला हो जाएगा। जो सही है उस दिशा में एक कदम बढ़ाइए, फिर देखिए जादू।